धीरूभाई अंबानी ने कहा कि दुनिया में सफल लोग network बनाते हैं और बाकी सभी लोग आजीवन काम की तलाश में भटकते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं how to build business network with people. लोगों के साथ अपने business का network कैसे बनाएं। ध्यान रखिए, यहाँ business network का मतलब एमएलएम, मल्टी लेवल मार्केटिंग या डायरेक्ट सेलिंग नहीं है। मैं बात कर रहा हूं कि जो भी business आप कर रहे हैं उसमें आपके क्लाइंट्स का, रेफरल्स का, लोगों का एक network कैसे तैयार करें ताकि आप अपने business को आसानी से एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं। उससे पहले मैं आप लोगों से पूछता हूं कि यदि आपके मन में business के network को डेवलप करने से संबंधित कोई भी आइडिया है तो वो आइडिया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि आपके आइडिया से लोग इंस्पायर होकर आपकी बात को फॉलो करना शुरू करें। तो चलिए बात करते हैं कि business का network कैसे बनाया जाता है। The more you do it the easier it will become. जितना ज़्यादा आप जो काम करते हैं ना, कहते हैं ना कि जब नेटवर्किंग का काम आप करेंगे, जितना ज़्यादा करेंगे उतना आसानी से ये होता चला जाएगा। इसीलिए कहते हैं डोंट जस्ट अटेंड इवेंट, केवल इवेंट को अटेंड ना करें। बहुत सारे लोग इवेंट्स में जाते हैं, वर्कशॉप्स में जाते हैं, सेमिनार्स में जाते हैं, business मीट्स में जाते हैं, अटेंड करते हैं और चुपचाप आ जाते हैं। केवल अटेंड ना करें, आपको करना क्या है, be an active participant. Active participant बने। मतलब यदि सामने से कोई प्रश्न आया है कि चल, यदि कोई व्यक्ति प्रश्न पूछना चाहता तो अपना हाथ खड़ा करें, यस आस्क द क्वेश्चन, सवाल पूछें। और कोई बात यदि समझ में नहीं आती तो उस बात को एक बार दोबारा समझने का प्रयास करें और इसके बारे में लोगों को बताएं कि मैं ये बात दोबारा समझना चाहता हूं। बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जितना एक्टिवली आप पार्टिसिपेट करेंगे उतना ज़्यादा आप लोगों से कनेक्ट होंगे। तो एक्टिव पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। Attend business workshops. आज ना पूरे इंडिया में बहुत सारी private organisations, NGOs, non financial organisations बहुत सारे business मीट्स ऑर्गेनाइज करती हैं। तो उन business मीट्स में ज़रूर पार्टिसिपेट करें, जैसे chamber of commerce, chamber of industry, chamber of import export, इसके अलावा लॉयंस क्लब, बेनियन ट्राइब एक नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर लोग मिलते हैं, एक दूसरे के साथ business रेफरेंसेस शेयर करते हैं। इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस में जाएं और उनकी वर्कशॉप्स को, उनके प्रोग्राम्स को, उनके इवेंट्स को अटेंड करें। Meet new people in your field. आपके business में, आपके फील्ड में, आपकी इंडस्ट्री में जो भी नए नए लोग हैं, लगातार नए लोगों से मिलना शुरू करें। कहते हैं कि जितने ज़्यादा लोगों से आप मिलेंगे उतनी ज़्यादा बातें आपको समझ में आएंगी, उतना ज़्यादा अनुभव आप ग्रैब करेंगे और उतना ही ज़्यादा अपने business को एग्रेसिवली आगे बढ़ाने के लिए आप भी मोटिवेट होंगे। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिलें। Next, be helpful and get involved. हमेशा एक मददगार लोगों के रूप में अपने आप को सामने लेकर आएं कि आप लोगों की मदद करने के लिए तैयार हैं। जब आप हेल्पफुल होंगे तो लोग आपके साथ ज़्यादा कनेक्ट होंगे। और उसके अलावा गेट इन्वॉल्व्ड, उस हेल्प के साथ साथ लोगों के साथ इन्वॉल्व भी हों। ऐसा ना हो कि अलग थलग से पड़े रहें, ऐसा एटीट्यूड ना दिखाएं कि आपको किसी की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको किसी की ज़रूरत नहीं तो किसी को भी आपकी ज़रूरत नहीं है, इसीलिए इन्वॉल्व होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद set a goal for how many new people you will meet at an event. एक गोल सेट करें कि मैं जिस नए इवेंट में जा रहा हूँ ना, मैं वहाँ पर कितने लोगों से अपना कनेक्शन डेवलप करूँगा, कितने लोगों से मिलूंगा। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग एक बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं। वो क्या करते हैं कि जब इवेंट में कहीं जाते हैं और वहाँ पर हमें नेटवर्किंग का टाइम मिलता है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से कनेक्ट होने का प्रयास करते हैं। मैंने तो कई बार देखा है विजिटिंग कार्ड का पूरा एक पैकेट लेते हैं और जल्दी जल्दी विजिटिंग कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर देते हैं, जैसे पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा हो। या एक मिस्टेक क्या करते हैं, वो एक ही व्यक्ति के साथ मिलते हैं और पूरे समय उन लगातार एक व्यक्ति से बातचीत करते रहते हैं। ज़रूरत क्या है कि समय के अनुसार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलने का प्रयास करें, लेकिन वो ऐसा भी ना हो कि आप एक व्यक्ति से मिल रहे हैं, एक को पकड़ रहे हैं, एक को छोड़ रहे हैं, एक को पकड़ रहे हैं, एक को छोड़ रहे हैं। मिलने का जो फ्रीक्वेंसी है वो ऐसा होना चाहिए कि सभी व्यक्ति को एक लिमिटेड टाइम के साथ आप अपनी बात को कन्वे कर पाएँ, उनकी ज़रूरत के हिसाब से उनकी रिक्वायरमेंट्स को समझ पाएँ, क्योंकि केवल लेना ही प्रयास नहीं होना चाहिए, देना भी प्रयास होना चाहिए। फाइन। और उसके बाद बी कंसिस्टेंस। फ्रेंड्स, क्या होता है कि कंसिस्टेंसी ना हर एक चीज़ में बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप business का network बनाना चाहते हैं, आप फ्रेंड्स का सर्कल डेवलप करना चाहते हैं, आप सोशल network बनाना चाहते हैं, तो ज़रूरत है कंसिस्टेंसी पर इस चीज़ पर काम करने की। ऐसा नहीं है कि एक इवेंट अटेंड किया, वहीं जितने सर्कल में लोग बन गए और वो पूरे जीवन आपके साथ चलते रहेंगे। उन लोगों के भी और लोगों के साथ सर्कल है। इसीलिए कंसिस्टेंसी के साथ लगातार business meets, programs, events, workshops attend करते रहें और अपने network को स्ट्रांग बनाते रहें। जब हम network को स्ट्रांग बनाना चाहते हैं ना, तो हमें बहुत सारी बातों पर ध्यान देना होगा। हम किसी भी business ऑर्गेनाइजेशन में किस लिए जाते हैं? ताकि अपने business की इंफॉर्मेशन वहाँ शेयर कर सकें और सामने वाले व्यक्ति की इंफॉर्मेशन को जान सकें, और यदि उसको ज़रूरत है तो उसको रेफरेंस दे सकें, और यदि मुझे ज़रूरत है तो मैं अपने लिए रेफरेंस मांग सकूं। उसके लिए ज़रूरत है एक दूसरे के business के बारे में ठीक तरीके से जानने की। करना क्या है? Introduce yourself to the potential contact. मैंने यहाँ क्लाइंट नहीं कहा है, क्योंकि जिस व्यक्ति से आप business मीट में मिल रहे हैं वो आपका क्लाइंट नहीं है, वो आपके लिए एक पोटेंशियल कॉन्टैक्ट है जो आपको एक अच्छा रेफरल दे सकता है। उसके लिए हमें करना क्या है? Hold off on the sales pitch. अपनी सेल्स पिच पर होल्ड ऑफ करें। क्या? Do share your name, your business and other relevant information about your business. अपने business से संबंधित आपकी कंपनी का नाम, आपके प्रोडक्ट्स, आपकी सर्विसेज और उससे रिलेटेड जो भी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन हो वो लोगों के साथ शेयर करें। अपनी इंफॉर्मेशन को पिच करें। जब तक आप पिच नहीं करेंगे तब तक आपकी इंफॉर्मेशन लोगों तक नहीं पहुंचेगी और वो ये जानेंगे ही नहीं कि आप काम क्या करते हैं, तो आपको वो रेफरल किस आधार पर देंगे। इसीलिए ज़रूरी है अपने आप को ठीक तरीके से इंट्रोड्यूस करें, और जितना बेहतर तरीके से आप इंट्रोड्यूस करेंगे उतना ज़्यादा लंबे समय तक लोग आपको याद रखेंगे।
मेरी एक बात को ध्यान से समझ लीजिएगा दोस्त कि जो नेटवर्किंग है ना वो रिलेशनशिप पर बिल्ड होती है। जितना बेहतर रिलेशन होगा उतना ही ज़्यादा बेहतर network आपका डेवलप होगा। तो हमें करना क्या है, the relationship you want to build must be based on common interest. हर व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से जब भी बात करना पसंद करता है जब वो बात उसके काम की होती है या उसके इंटरेस्ट की होती है या उसके टेस्ट एंड प्रेफरेंस के आधार पर होती है, है ना। फॉर एग्जाम्पल, मैं क्रिकेट खेलना पसंद करता हूं तो दूसरे व्यक्ति जब मुझसे बात करेगा तो मैं चाहूँगा कि वो क्रिकेट पर बात करे। फुटबॉल मुझे पसंद नहीं है तो मैं फुटबॉल से संबंधित बात को सुनना ही नहीं चाहूँगा। इसीलिए ज़रूरत है हमें कॉमन इंटरेस्ट को समझने की कि जिस व्यक्ति से मैं रिलेशन डेवलप करने जा रहा हूँ उसका कॉमन इंटरेस्ट क्या है। जैसे मेरे business network में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फिटनेस फ्रीक हैं, जिम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो वहाँ पर हमारा डिस्कशन जिम से रिलेटेड होता है, वर्कआउट से रिलेटेड होता है, डाइट से रिलेटेड होता है, एक्सरसाइज से रिलेटेड होता है, एनर्जी बेस्ड होता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो पॉलिटिकल मैटर्स पर बात करना पसंद करते हैं और वहाँ अगर मैं जिम का डिस्कशन करना शुरू करूँ तो क्या वो मुझसे बात करना पसंद करेंगे? नहीं। इसीलिए ज़रूरत है लोगों के टेस्ट एंड प्रेफरेंस को समझते हुए, उनके कॉमन इंटरेस्ट को समझते हुए उसी विषय पर बात की जाए। उससे आपका business network रिलेशन बहुत मजबूती से बिल्ड होगा। उसके लिए क्या करना है, आस्क गुड क्वेश्चन। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ना केवल अपनी कहानी बताने का प्रयास करते हैं और जब भी आप ऐसा करते हैं तो आपका जो business network है वो बहुत बेहतर डेवलप नहीं होता। आस्क गुड क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चंस पूछिए। और अच्छे क्वेश्चंस का कैसे पता लगेगा? जब उस व्यक्ति से बात करेंगे उसका कॉमन इंटरेस्ट क्या है, उसका टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या है, उस विषय से संबंधित प्रश्न जब आप पूछेंगे तो जवाब देने वाला व्यक्ति आपसे अपने आप को कनेक्ट महसूस करेगा। उसके बाद शो योर ट्रू इंटरेस्ट। जब आप उस व्यक्ति की बात सुन रहे हैं ना तो उस व्यक्ति को ऐसा महसूस होना चाहिए कि आप सच में उसकी बात में इंटरेस्ट ले रहे हैं। ऐसा नहीं है आपने टॉपिक तो बोल दिया लेकिन ऐसा आप बिहेव कर रहे हैं जैसे आप उस बात को इग्नोर करना चाहते हैं, तो ऐसा कभी ना करें। उसके बाद लिसन केयरफुली। यदि कोई व्यक्ति अपने विचार, अपने भाव, अपनी भावनाएं आपके सामने प्रकट करे, बताए, तो उसकी भावनाओं को समझो, उसके विचारों को सुनो, क्योंकि जब आप एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे लिसनिंग में तभी वो व्यक्ति को लगेगा कि आपकी बात वो व्यक्ति ठीक तरीके से सुन रहा है या जो व्यक्ति आपको बात कह रहा है उसकी बात आप सही तरीके से समझ पा रहे हैं। तो आपको केयरफुली उस बात को सुनना है। उसके बाद फैसिलिटेट अ वर्थ वाइल कन्वर्सेशन। ऐसा ना हो कि आपके पूरे कन्वर्सेशन में ऐसा लगे कि ये वन वे कन्वर्सेशन हो रहा है, है ना, वन वे स्पीच डिलीवरी ना लगे। उसके लिए ज़रूरत क्या है, बातों को सुनो, केयरफुली सुनो, इमोशंस के साथ सुनो और उसके बाद उसको उस बात का वैसे रिप्लाई दो जैसा रिप्लाई वो लेना चाहता है। कॉन्ट्राडिक्टरी मत करो, किसी भी बात पर कोई विवाद उत्पन्न मत करो। किसी भी बात को अगर आप एग्री नहीं है तो उस विषय को छोड़ दो, लेकिन उसको ये महसूस मत होना दो नहीं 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 आप तो ये गलत कह रहे हैं, आपकी तो ये बात ही गलत है, आप तो, आपको तो ये पता ही नहीं है।
है ना। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब हम किसी से एक बिजनेस रिलेशनशिप बिल्ड करना चाहते हैं तो व्यक्ति भी चाहता है कि उसको एक वैल्यू मिले, है ना। Next, build a foundation for a professional relationship. अब प्रोफेशनल रिलेशनशिप की जो बाउंड फाउंडेशन है वो कैसे बिल्ड होगी, उसके लिए हमें क्या करना है, don't be lax about initiating the first phone call और ईमेल। हम में से बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सामने वाले व्यक्ति को मेरी जरूरत होगी ना तो खुद ही कॉल करेगा या खुद मेल करेगा। हो सकता है किसी कारणवश वो व्यक्ति बिजी हो और आपसे बात ना कर पा रहा हो, लेकिन अगर आप यही सोचते रहेंगे कि जब सामने वाले व्यक्ति की कॉल आएगी तब मैं बात करूंगा, उसका मेल आएगा तब मैं रिप्लाई करूंगा, तो ये नेटवर्किंग का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। आपको क्या करना है, सामने वाले व्यक्ति से बात करने के लिए फर्स्ट इनिशिएटिव लेना है, कॉल करना है, मेल करना है, व्हाट्सएप करना है, कनेक्शन बिल्ड करना है आपके और उनके बीच, ताकि आप एक दूसरे के विचारों को, बातों को, जज्बातों को ठीक से समझ सकें। उसके बाद फॉलो अप। फ्रेंड्स, प्रकृति का एक नियम है, जो चीज़ सबसे ज़्यादा दिखती है वही सबसे ज़्यादा बिकती है। जिस चीज़ का प्रचार प्रसार सबसे ज़्यादा किया जाता है वही चीज़ लोगों के माइंड में एक जगह बना लेती है। ठीक उस तरह से जब आप अपने लोगों से रेगुलर फॉलोअप करेंगे, बातचीत करते रहेंगे, उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे, उनके प्रोडक्ट और सर्विसेज को समझने का प्रयास करेंगे, तो सामने वाला व्यक्ति भी आप में इंटरेस्ट लेगा। और रेगुलर फॉलोअप करते रहें। लोगों से बातचीत करने का क्रम निरंतर चलना चाहिए, क्योंकि जहां भी क्रम टूटा समझो वो एक network छूटा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। Set a time of discuss. कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग जिस समय आप बात करना चाह रहे हैं उस समय उनके पास समय नहीं है, और जिस समय आपके पास समय है उनके पास समय नहीं है, या उनके पास समय है आपके पास समय नहीं है। तो हमें करना क्या है, हमें एक टाइमलाइन डिस्कस कर लेनी कि हम कंफर्टेबली कब बात कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को पता है मेरे full day training program, workshop, seminars या मेरे शोरूम्स की मीटिंग्स, एक्सपेंशन पर मैं काम करता हूँ। तो जो मेरे क्लोज फ्रेंड है उनको पता है रात को दस बजे बात हो जाएगी आराम से। मैं सात से नौ साढ़े नौ बजे तक जिम में रहता हूँ, उसके बाद उनको पता है उसके बाद रिलैक्सिंग टाइम है, तो आराम से मुझसे बात कर लेते हैं और हम पर्सनल चीज़ों पर डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देखिए कि सामने वाले व्यक्ति का सही समय और आपका सही समय क्या है बात करने का। Meet with new people weekly. Friends, रोज़ाना संभव नहीं कि हम नए नए लोगों से मिलते रहें, लेकिन हफ्ते में एक दिन ऐसा ज़रूर बनाएं जहां आप नए नए लोगों से मिलें और उनके बारे में जानें, समझें और अपने बारे में उनको बताएं, अपना रिलेशन बिल्ड करें। Share your online presence. Friends, आज के समय पर ना हम बहुत जल्दी लोगों से मिल नहीं सकते, पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमें हमेशा ऐसा लगता है कि हम आपस में कनेक्टेड हैं। इसीलिए आपके सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आपके लिंक्स हैं, उनको ज़रूर शेयर करें। जैसे आपकी कंपनी की वेबसाइट हो गई या आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो गया, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, YouTube channel, इसके बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करें ताकि आपकी कनेक्टिविटी और सामने वाले व्यक्ति से भी मांगें उनके social media social media handles, links और यूआरएल, तो उनको भी लगता है कि आप मुझसे कनेक्टेड हैं। मतलब ट्रैफिक वन वे नहीं होना चाहिए, केवल ऐसा नहीं है कि आप ही सब कुछ चाहते हैं, सामने वाला व्यक्ति जो चाहता है उसकी ज़रूरत के हिसाब से भी आपको डिसीजंस लेने पड़ेंगे, और जब भी कॉमन इंटरेस्ट बिल्ट होगा और एक बेहतर फाउंडेशन बिल्ट होगा जहां पर आप एक बेहतर Business Network बना पाएंगे। क्योंकि जितना स्ट्रांग आपका रिलेशन होगा उतने ज़्यादा लोग आपके सर्कल में होंगे, और जितने ज़्यादा लोग आपके सर्कल में होंगे उतने ज़्यादा लोग आपके business के बारे में जानेंगे, जितने ज़्यादा लोग आपके business में के बारे में जानेंगे उतने ज़्यादा लिंक एंड रेफरेंसेस देने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, और जितना लिंक एंड रेफरेंस की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ेगी उतना ज़्यादा नंबर ऑफ लीड्स बढ़ेंगी, उतना ज़्यादा business बढ़ेगा, टर्नओवर बढ़ेगा, और हो सकता है कि एक्सपेंशन के लिए भी वो लोग आपको मदद करेंगे और आप अपने business को नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगे। इसके अलावा फिर भी आपके मन में अगर कोई आइडिया है जो लगता है कि सर ये आपको और बताना चाहिए था, मेरी तरफ से कुछ छूट गया है, तो वो कमेंट बॉक्स में डालें, और आने वाले वीडियो में जब इस विषय पर हम दोबारा वीडियो बनाएंगे तो आपके आइडियाज़ को भी अपने वीडियो में शोकेस करेंगे। फ्रेंड्स, कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि business से रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन अपने पर्सनल business टाइम से मैं आपके साथ शेयर करके आपके इसलिए इस यूट्यूब चैनल पर लेकर आता हूं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।